हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो एक और राजस्थान पुलिस के लिए आज हम मॉडल पेपर कवर करेंगे, वही मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चंस। तो पूरा वीडियो देखा करो, लास्ट में टोटल स्कोर बताया करो कि कितने क्वेश्चंस आपने देखे हैं। अभी जो जितनी भी हम सीरीज कर रहे हैं उसमें हर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हम कवर कर रहे हैं, साइंस के भी, पॉलिटी के भी, इंडिया जीके के भी क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिए, टोटल स्कोर बताना है। और अगर आपको ये हमारी छोटी सी मेहनत अगर आपको पसंद आती है, आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद लगती है, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करो, ताकि मोटिवेशन मिलता है थोड़ा सा नए नए टेस्ट बनाने का। इस तरह के नए नए वीडियोज़ लेने हैं तो इस बटन पे ओके कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ होंगे वो उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और रिविजन करने के लिए इसकी पीडीएफ ले लेना, जो कि आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल से, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, या फिर सर्च कर लेना Prahlad Saran सर के नाम से, राइट। तो चलिए करते हैं शुरुआत फिर क्वेश्चन नंबर एक से। पहला क्वेश्चन हमारा है इक्यावन नंबर, पचास कल किए थे हमने कि जालोर जिले का कौन सा गांव है जो कि मामाजी के घोड़े बनाने के लिए प्रसिद्ध है। तो मामाजी के घोड़े बनाने के लिए हरजी गांव प्रसिद्ध है। दो टाइप से क्वेश्चन आता है, एक तो कि मामाजी के घोड़े बनाने के लिए हरजी गांव कहाँ का प्रसिद्ध है, तो जालोर का, या फिर मामाजी के घोड़े कहाँ पर बनाए जाते हैं, हरजी गाँव में बनाए जाते हैं। तो दोनों तरीके से इसको याद रखिएगा। बावन है कि मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति कैसी होती है। मेंढक में फर्टिलाइजर्स की प्रकृति कैसी होती है, बाह्य प्रकृति होती है, तो बाह्य राइट आंसर आपका दो नंबर आपका सही आंसर। तीसरा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी। राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। ठीक है, बम्बई में पहला अधिवेशन याद होगा, तेजपाल संस्कृत विद्यालय, और व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष बने थे, महासचिव बने थे, ह्यूम को बनाया गया था, स्थापना का श्रेय भी ह्यूम को जाता है, ए ओ ह्यूम को। अगला है कि निम्न सूचियों में से किसके अंतर्गत शिक्षा आती है, यानी शिक्षा जो है वो कौन सी सूची में है। शिक्षा है वो समवर्ती सूची में आता है। समवर्ती सूची यानी जिस पर राज्य सरकार भी कानून बना सकती है और केंद्र सरकार भी बना सकती है, लेकिन विवाद की स्थिति में केंद्र सरकार का डिसीजन रहता है। अगला है कि निम्न में से किस धातु बिजली का सबसे अधिक सुचालक मानी जाती है। कौन सी धातु बिजली का सबसे अधिक सुचालक है, तो सबसे ज़्यादा सुचालक आता है चांदी, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। नेक्स्ट आपका है कि केंद्र सरकार ने किशोर खरात को किस बैंक का प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है, तो ये उन्होंने किया है इंडियन बैंक का, एक नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि राजा राममोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना है वो कब की गई थी। ब्रह्म समाज की स्थापना उन्होंने की थी अठारह सौ अट्ठाईस में, अठारह सौ अट्ठाईस कलकत्ता, एक नंबर तीन नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है इनमें से कौन सी सेवा अखिल भारतीय सेवा नहीं है। अखिल भारतीय सेवा में कौन सी नहीं आती, विदेश सेवा नहीं आती, भारतीय विदेश सेवा नहीं आती है इसमें, तो चार आपका सही है। नेक्स्ट है कि किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं। किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं, तो एपिथेलियम ऊतक, एपिथेलियम ऊतक है वो शरीर की सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करते हैं। नेक्स्ट है कि निम्न से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है। इनमें से सबसे बड़ी संसदीय समिति आती है प्राकलन समिति, प्राकलन समिति यानी चार आपका सही आंसर।
इस सेकंड प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत कब हुई थी? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत 2015 में हुई थी, 8 अप्रैल 2015 को, एक आपका राइट आंसर। अगला है कि आकाश का रंग नीला है वो क्यों होता है, किसकी वजह से? ये प्रकीर्णन की वजह से, प्रकीर्णन की वजह से आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, तो राइट आंसर आपका 4 नंबर। अगला है कि टिहरी बांध जो है ये राजस्थान कौन से राज्य में आता है? टिहरी बांध उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में, एक आपका सही आंसर। चौसठ है कि प्रिंटर जो है ये किस प्रकार का एक डिवाइस है? प्रिंटर आता है आउटपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस में आता है, तो 3 नंबर आपका राइट आंसर। चलिए अगला है कि एजरा कप का संबंध है वो कौन से खेल से है? एजरा कप है ये पोलो से संबंधित है, पोलो, राइट आंसर 4 नंबर। अगला है कि शिवालिक हिल्स जो है, शिवालिक पहाड़ियाँ जो है वो किसका भाग है? शिवालिक पहाड़ी आती है हिमालय का, हिमालय में आती है शिवालिक पहाड़ियाँ, तो 1 नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? प्रारूप समिति के सदस्य कौन नहीं थे? जवाहरलाल नेहरू जी नहीं थे उनमें, प्रारूप समिति में जवाहरलाल नेहरू जी, 4 नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि उत्तरी पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक किस राज्य में आती है? लोकटक झील जो उत्तरी भारत की सबसे बड़ी झील है ये आती है मणिपुर में, ठीक है। चलिए पूर्वी भारत की मणिपुर में, उत्तरी पूर्वी भारत, तो राइट आंसर आपका 2 नंबर। अगला है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका के राष्ट्रपति के रूप में कौन से नंबर राष्ट्रपति के रूप में कार्य ग्रहण किया था? कौन से नंबर वाले राष्ट्रपति बने थे? 45वें राष्ट्रपति ये बने थे, 45वें, 3 नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि सतत विकास गोल में भारत की रैंक बतानी है, भारत 116वें स्थान पर, 2 नंबर आपका राइट आंसर। चलिए हरिकेन है वो चलती है किस क्षेत्र में? हरिकेन भाई जो है ये मिसिसिपिटिया घाटी में, मिसिसिपी घाटी में चलती है, सॉरी, तो राइट आंसर आपका 4 नंबर। नेक्स्ट आपका है कि उदासीनीकरण क्रिया में क्या बनता है? उदासीनीकरण क्रिया में क्या बनता है? तो इसमें बनता है नॉर्मली लवण और जल, लवण और जल यानी 2 नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है वो कहाँ से लिया गया है? प्रसिद्ध गायत्री मंत्र लिया गया ऋग्वेद से, ऋग्वेद से, 1 नंबर आपका राइट आंसर। चल देश में 7 जिलों की टॉप तिरपन शहरों की सूची में राजस्थान के कितने जिलों को शामिल किया गया है? राजस्थान में टोटल 8 जिले शामिल किए गए हैं, 1 नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ बताना है कि कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? काली चूड़ियाँ होती है, काली चूड़ियाँ, राइट आंसर आपका 3 नंबर हो जाएगा। कालीबंगा आपको पता होगी हनुमानगढ़ जिले में अमलानंद घोष ने खोज की थी, घग्गर नदी के किनारे पे है। 1938 में जोधपुर मंडल का नाम परिवर्तन करके कौन सा राजनीतिक संगठन गठित किया गया था? जोधपुर प्रजामंडल का नाम बदल के ये रखा गया था मारवाड़ लोक परिषद, मारवाड़ लोक परिषद, तो राइट आंसर आपका 2 नंबर।
अगला है कि भीलों के नृत्य में गौरी नृत्य का आयोजन होता है कौन से महीने में? गौरी नृत्य भीलों में ये होता है भाद्रपद महीने में, भाद्रपद मास में आता है। तीन नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि केंद्रीय बकरी प्रजनन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? केंद्रीय बकरी और अनुसंधान केंद्र आपका आता है रामसर में। रामसर कहाँ पर है ये आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट आपका है कि राजस्थान में खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? खजूर अनुसंधान केंद्र बना हुआ है बीकानेर जिले में, दो आपका सही है। बयासी गृह मित्र योजना के लिए आर्थिक सहायता कहाँ से मिलती है? यानी आर्थिक सहयोग ये यूनिसेफ के द्वारा, यूनिसेफ के द्वारा, दो नंबर राइट आंसर। चलिए, राज्य कार्यपालिका की जो वास्तविक शक्तियां हैं वो किसमें निहित होती है? राज्य कार्यपालिका की वास्तविक शक्तियां आती है मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद में, यानी चार नंबर आपका राइट आंसर। पिचासी कि यदि राजस्थान में विधानमंडल के उच्च सदन का गठन हो जाता है तो राज्यपाल उसमें से कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? राज्यपाल कर सकता है एक बटा छः सदस्य, एक बटा छः सदस्य राज्यपाल मनोनीत कर सकता है, चार आपका राइट आंसर। अगला है कि राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के समय कौन सा शहर पत्रकारिता का प्रमुख केंद्र था? पत्रकारिता का प्रमुख केंद्र आता था अजमेर, चार आपका राइट आंसर। सत्यासी के राजस्थान में प्रत्येक लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में कितने विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? कितने विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र आते हैं? तो आठ हो जाएंगे, तो राइट आंसर आपका दो नंबर आपका सही आंसर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में किस मुख्यमंत्री ने सर्वाधिक समय तक अपनी सेवाएं प्रदान की थी? सर्वाधिक लंबी टाइम थी, लंबा टाइम रहा था मोहनलाल सुखाड़िया जी का, तो राइट आंसर आपका तीन नंबर। एटीन वह दुर्ग जो चारों तरफ खाई से घिरा हो, ऐसे दुर्ग को क्या कहते हैं? चारों तरफ खाई हो ऐसा दुर्ग पारिख दुर्ग कहलाता है, पारिख दुर्ग एक आपका राइट आंसर। अगला है कि इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर बताना है। इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर है गडरा रोड आती है, गडरा रोड बाड़मेर, चार आपका राइट आंसर। 91 संविधान का कौन सा अनुच्छेद है इसमें राज्यपाल की सहायता के लिए या परामर्श के लिए एक मंत्री परिषद की व्यवस्था की गई है? और ये अनुच्छेद एक के अकॉर्डिंग है, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में वो लिखित है। चलिए, गिरधर ओसिया के द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा है? ठीक है, गिरधर ओसिया ने किस ग्रंथ की रचना की थी? संगत रासो, संगत रासो, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है कि राजस्थान में खोदरीबा क्षेत्र है वो कौन से खनिज के लिए प्रसिद्ध है? खोदरीबा आता है तांबे के लिए, कौन से क्षेत्र में ये बता दो आप, खोदरीबा। ठीक है, राइट आंसर आपका दो नंबर, तो कौन से जिले का है ये? अगला है कि निम्न में से महिलाओं के कान का आभूषण कौन सा नहीं है? तो तिमणी आभूषण है वो कान का आभूषण नहीं आता, तो राइट आंसर आपका तीन नंबर। अगला है कि इनमें से कौन सा तत्वाद्य नहीं है? तत्वाद्य यानी तार से जिसे ध्वनि निकलते है, तो अलगोजा नहीं आता। अलगोजा किस में आता है, कौन सा वाद्य यंत्र है, ये आप कमेंट करके बताएंगे। चलिए, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण करवाया था प्रताप सिंह ने सत्रह सौ निन्यानवे। पांच मंजिला है, पांचों मंजिल के नाम आप बताओ कमेंट करके, क्रमवाइज बताना है। विचित्र मंदिर, रतन मंदिर, इस तरह से हवा मंदिर, प्रकाश मंदिर, जो भी आपका क्रम है वो आप सही क्रम बताएंगे।
अगला आपका है कि साहिब राम और लालचंद किस चित्रकला शैली के चित्रकार हैं? साहिब राम और लालचंद दोनों ही जयपुर चित्र शैली में आते हैं। जयपुर चित्र शैली में तीन आपका राइट आंसर। अगला कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिला कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बीकानेर आता है, इनमें से बीकानेर आ जाता है तो एक आपका राइट आंसर। अगला कि राज्यपाल को अगर अपना त्यागपत्र देना हो तो अपना त्यागपत्र किसको देंगे? राज्यपाल त्यागपत्र देगा राष्ट्रपति को, यानी एक नंबर आपका सही है। और नेक्स्ट आपका है कि 1834 में झुंझुनू में हेनरी फोस्टर के द्वारा एक फौज का गठन किया गया था, उस फौज का नाम क्या रखा गया था? शेखावाटी ब्रिज ब्रिगेड। और इसका मुख्यालय कहाँ पर था? सीकर में था, झुंझुनू में था, कहाँ पर था? आप कमेंट करके बताएंगे। ये थे 50 क्वेश्चंस और कितने सही के कमेंट करके बता देना। थोड़ा सा सीरीज में चेंज किए हमने, पहले सिर्फ Rajasthan GK करते थे, अभी हर टाइप के क्वेश्चन ऐड कर रहे हैं। और ये आप ही कमेंट करके बताएंगे कि कैसी लग रही है आपको, किस तरह से अगर ये सारे मिक्स क्वेश्चन रखें तो कैसी सीरीज रहेगी, तो कमेंट करके बताना। तो अगर आपको ये अच्छा लगता है तो मिक्स क्वेश्चन वाली हम कंटिन्यू रखेंगे, नहीं तो हमारा Rajasthan GK की पहले चल रही थी और कुछ और नए नए टेस्ट करेंगे। और Rajasthan GK के भी जिला वाइज जो है वो जिला दर्शन के नाम से एक अलग सीरीज है वो शुरू करेंगे, राइट। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग मुझे कि कैसी लगी आपको, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।